नमस्कार मित्रों, आइए हम एपिलिप्सी में क्या ट्रीटमेंट कर सकते हैं सुजोक में देखते हैं कि एपिलिप्सी जो बीमारी होती है वह उसके दौरे पड़ते हैं और हम एकदम आसानी से इसमें क्या कर सकते हैं कि अगर किसी पेशेंट को एपिलिप्सी के से संबंधित कोई प्रॉब्लम है तो हमने उसके ब्रेन एरिया के करस्पॉन्डेंस पॉइंट्स को हमने अच्छी तरीके से डेली हमने उसे प्रेस करना है, हमने उसे प्रेस करना है, चाहे इन बिंदुओं पर आप, और यहाँ पर आपने इस जिमी के माध्यम से करना है क्योंकि ये काफ़ी नुकीली होती है, तो यहाँ पर हम इसे रोज़ ट्रीटमेंट करेंगे। और आपने जो बार मैग्नेट होता है, बार मैग्नेट को फ्रंट वर्टिकल लाइन पर आगे की तरफ से इस तरीके से हमने लगा देना है यहाँ पर। तो यहाँ पर हम ये देखेंगे कि किसी पेशेंट की तो एनर्जी कम हुई रहेंगी और किसी पेशेंट की बढ़ी हुई रहेंगी। तो हमने उस पेशेंट को ये लगाने के बाद पूछना है कि कुछ इजी अनईजी फील हो रहा है। अगर वह बोलता है कि अनईजी फील हो रहा है तो हमने इसे यहाँ से बदल देना है और इसे इस तरीके से फिर से सेंटर लाइन पर इसे लगा देना है। यहाँ पर सीधा लगना चाहिए मैग्नेट, और साथ ही साथ एक बियोल मैग्नेट फ्रंट पर और एक बियोल मैग्नेट बैक वर्टिकल लाइन पर। जिन्होंने फोर जोन थेरेपी देखा है, जिन्होंने फोर जोन थेरेपी को समझा है, वह लोग आसानी से इस चीज़ को समझेंगे। तो यह इसका ट्रीटमेंट अगर आप लगातार करते रह, रहेंगे तो मैंने खुद अनुभव किया है कि केवल इन दो बार मैग्नेट की सहायता से हमने एपिलिप्सी के अटैक्स का टाइम पीरियड बढ़ाया है, दिन बहुत हुए हैं। उनमें जो पेशेंट 24-24 घंटे तक अनकॉन्शियस रहते थे या नर्वसनेस रहता था, उनका नर्वसनेस आधे से पौन घंटे में ही ख़त्म हुआ। और एक बात कि हमने जब अटैक आ रहा है, जब हमें आ, कोई पेशेंट हमारे सामने अगर इस तरीके का कुछ हादसा हो जा रहा है कि पेशेंट को अटैक आ रहा है, तो हम उसमें ट्रीटमेंट क्या कर सकते हैं इन बिंदुओं में। तो एल I V, अगर एल I V four number के पॉइंट्स को, L I V four number के पॉइंट्स पर हम स्टिमुलेट कर कर यहाँ पर एक स्टार मैग्नेट लगा सकते हैं। ये डेली ट्रीटमेंट करेंगे तभी इनके रिजल्ट्स आएंगे, या किसी आप सुजोक थेरेपिस्ट के साथ कांटेक्ट कर कर भी आप इसका ट्रीटमेंट आप करवा सकते हैं।
एल I V four के साथ साथ में आप के वन नंबर का पॉइंट, किडनी का एक नंबर का पॉइंट जो होता है हमारे हाथ में किडनी मेरिडियन, यहाँ पर इस बिंदु की ऊर्जा आप कम कर सकते हैं। यहाँ पर आप चाहे तो मैग्नेट भी लगा सकते हैं। White side on the skin, white side on the skin, इस तरीके से। अब कुछ खास तरीके के अटैक्स होते हैं, जैसे किसी को दिन में ही अटैक आ रहा है, ओनली डे, किसी को केवल दिन में ही अगर अटैक आ रहा है तो हम यूबी, हम यूबी का 62 नंबर का पॉइंट, यूबी 62 नंबर के पॉइंट्स को हम यूबी में 62 नंबर के पॉइंट्स को हम यहाँ पर ट्रीटमेंट कर कर यहाँ इसे सिडेट कर सकते हैं। मतलब येलो पॉइंट, अगर मैं जो बता रहा हूँ वो बिंदु आपको समझ में नहीं आ रहे हैं तो आपको यह चार्ट गूगल पर या कहीं पे भी उपलब्ध हो जाएगा। आप केवल बिंदुओं के नाम भी देख ले रहे हैं तो काफ़ी है। यूबी 62 नंबर का पॉइंट, यूबी 62 नंबर का पॉइंट, अगर दिन में अटैक हो रहे हो। अब किसी पेशेंट को अगर रात में एट the night अगर प्रॉब्लम हो रहा हो तो किडनी का छः नंबर का पॉइंट, के सिक्स, के सिक्स नंबर का पॉइंट, के सिक्स नंबर का पॉइंट हम ट्रीट कर सकते हैं। के सिक्स की एनर्जी को हमने कम करना है। वही बात कि वाइट साइड जो है के सिक्स नंबर का पॉइंट यहीं पर ही इसे आप स्टिमुलेट कर कर white colour on the skin. और कई पेशेंट ऐसे भी होंगे जो आपको दिन में भी उन्हें अटैक आएगा और रात में भी उन्हें अटैक आएगा। मतलब ऐसे होते हैं कि आप को जो प्रॉब्लम है उन्हें वह दिन में भी रहेगा और रात में भी रहेगा। तो हम ऐसे पेशेंट को एस टी फोर्टी नंबर के पॉइंट्स को हम सिलेक्ट कर सकते हैं। एस टी चालीस नंबर के पॉइंट को हम यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। यह forty one and forty, S T forty number के पॉइंट्स को हम यहाँ पर white side on the skin. तो इस तरीके से आप मिर्गी एपिलेप्सी के अटैक से और उसके टाइम पीरियड को आप बढ़ा सकते हैं। साथ ही साथ में आप एक उपचार, घरेलू उपचार भी कर सकते हैं। देसी गाय का घी आपको आयुर्वेदिक शॉप में मिल जाएगा। गोघृत, गोघृत को आप रोज रात में सोते समय एक एक बूंद नाक में डालिए या फिर उसे उंगली पर लगा लीजिए और इस तरीके से नाक में आप लगा के आप सो जाइए। तो यह जो गोघृत है यह बहुत सारे बीमारियों को दूर करेगा, आपके आ, किसी ब्रेन क्लॉट्स को दूर करेगा, पैरालिसिस में उपयोगी है। क्लॉट्स अगर हो गए तो उसमें भी गाय का घी उन क्लॉट्स को दूर करेगा। हमने कई पेशेंट पर इसका उपचार किया है, बहुत अच्छे रिजल्ट पाए हैं। जिन्हें खर्राटे आ रहे हैं, स्नोरिंग हो रहा है, वो लोग भी इस त, उसे आपने घी को उंगली में ले लेना है और दोनों नाक के छिद्रों पे लगा लेना है और आपने सो जाना है। तो यह लंबा उपचार आप करते रहेंगे तो इन बीमारियों से आप छुटकारा तो धीरे धीरे पाएंगे, लेकिन आप आराम, आपको आराम काफ़ी हो सकता है। धन्यवाद।